तो आज के इस ड्राइंग में हम आपको एक ऐसी ट्रिक बताने वाले हैं जिससे आप कोई भी ऑब्जेक्ट के व्यू आसानी से समझ सकोगे, आपको किसी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये वीडियो आप अंत तक ज़रूर देखिएगा, बीच में हम आपको ज़रूर बताने वाले हैं। नमस्कार दोस्तों, जिनको Engineering Drawing में सिर्फ पास होना है वो लोग इस ड्राइंग से दूर रहे, और जिनको Engineering Drawing के सब्जेक्ट में पूरे मार्क लेना है, मैक्सिमम मार्क लेना है या आउट ऑफ मार्क लेना है, वही लोग इस वीडियो को देखें और पूरा देखें। दोस्तों, आपकी एग्जाम में ध्यान में रखते हुए और एक हमने एक पूरा का पूरा क्वेश्चन पेपर लेकर आए हैं जो इस तरह का है। इसमें कुल चार सवाल दिए गए हैं। सबसे पहला सवाल है draw free hand sketch, bench vice and ring spanner. आपको बेंच वाइस और रिंग स्पैनर के फ्री हैंड स्केच निकालना है जो कुल दस अंक के हैं। अगला सवाल है draw a regular octagon inscribed in a hundred M M circle. आपको जो रेगुलर ऑक्टागन करना है, इंस्क्राइब करना है, वो हंड्रेड एम एम के सर्कल में करना है जो कुल दस अंक का है। अगला सवाल है redraw the given drawing according to the dimension. आपको ये ड्राइंग रीड्रा करनी है दिए गए डायमेंशन के हिसाब से। ध्यान रहे ये पब्लिक प्रोजेक्शन जो कुल पंद्रह अंक का है। अगला सवाल है draw front view, side view and top view in third angle projection of the given object. आपको ये ऑब्जेक्ट दिया गया है, इसके आपको फ्रंट व्यू, टॉप व्यू और साइड व्यू निकालना है थर्ड एंगल प्रोजेक्शन में। ये कुल पंद्रह अंक का है। तो दोस्तों, इस तरह से हमारे चार सवाल है। अब सबसे पहले हम जानते हैं कि मार्क कैसे डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है। ये जानना बेहद ज़रूरी है क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि आपके मार्क कहाँ कटते हैं और कहाँ नहीं, कहाँ मिस्टेक होती है और कहाँ नहीं। जब आपको पता रहेगा तभी भी आप पूरे अंक पाओगे। मार्क डिस्ट्रीब्यूशन कैसे करते हैं, समझ लीजिए कि आपका एक क्वेश्चन बीस अंक का है तो टॉप व्यू चार अंक, फ्रंट व्यू चार अंक और साइड व्यू चार अंक। इस तरह से आपके बारह अंक यहाँ चले जाएंगे। आपको ये मार्क तभी पूरे मिलेंगे जब आप कोई मिस्टेक ना करते हो, कोई गलती ना रखते हो, पूरे line बराबर निकालते हो, हिडन line है, ऑब्जेक्ट line, तब तभी आपको ये बारह अंक मिलेंगे। अगर आपने इसमें मिस्टेक किया तो आपको ये कभी नहीं मिलेंगे। तो दोस्तों, आप इसमें बिल्कुल मिस्टेक ना करें।
डायमेंशन, जो भी आप ड्राइंग निकालते हो उसमें डायमेंशन लिखना बेहद ज़रूरी होता है। डायमेंशन से ही पता चल जाता है कि आपकी ड्राइंग सही है या नहीं है। डायमेंशन मेथड, डायमेंशन के दो मेथड होते हैं, अलाइन सिस्टम और यूनिडायरेक्शनल सिस्टम। कभी भी आप एक ही सिस्टम का प्रयोग करना चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा अलाइन सिस्टम का ही प्रयोग करना चाहिए, क्योंकि अभी यही प्रचलित है। इसमें बॉटम से पढ़ा जाता है और राइट हैंड से पढ़ा जाता है, जो रेखा के बिल्कुल ऊपर होता है और बिल्कुल सेंटर में लिखा जाता है। दोनों सिस्टम कभी मिक्स ना कीजिएगा। सिंबल, जो भी आप व्यू निकालते हो उसका सिंबल निकालना बेहद ज़रूरी है। फर्स्ट एंगल रहे या थर्ड एंगल रहे, आपको सिंबल निकालना बेहद ज़रूरी है। उस, उसके बाद आते हैं स्केल। जो आप ड्राइंग बनाते हो उसका स्केल लिखना बेहद ज़रूरी है। स्केल में आप फुल स्केल बनाते हो, रिड्यूस स्केल बना, बनाते हो या फिर एनलार्ज स्केल बनाते हो तो वो मेंशन करना बेहद ज़रूरी होता है। line, जो भी आप ड्राइंग निकालते हो तो उसमें हर एक line का एक अलग अलग मतलब होता है। ऑब्जेक्ट line का अलग मतलब होता है जिसकी थिकनेस पॉइंट फाइव एम एम होती है और ऑब्जेक्ट की आउटर line दिखाने के लिए प्रयोग में लाया जाता है। सेंटर line, डॉटेड line, इस तरह के line होते हैं, उनका उपयोग अलग अलग होता है, तो आप वो सही तरह से निकालें। एरो, एरो का एक खास रेशियो होता है, तीन मिलीमीटर लंबाई होती है और एक मिलीमीटर ऊंचाई होती है और बिल्कुल सॉलिड होता है, तो आप सही तरह से निकालेगा और बिल्कुल रेखा को टच होना चाहिए, इससे निकालना चाहिए। All dimension are in M M, आप जो ड्राइंग बनाते हो उसमें all dimension are in M M लिखना बेहद ज़रूरी होता है, क्योंकि पता चलना चाहिए कि आपकी ड्राइंग एम एम में है, मीटर में है, सेंटीमीटर में है या इंच में है या फुट में है। तो जो iti में ड्राइंग पढ़ाते हैं वो मिलीमीटर में होती है, इसलिए आपको all dimension are in M M का ही लिखना चाहिए। उसके बाद फिनिशिंग, जब आप पूरी ड्राइंग बनाते हो तो उसमें फिनिशिंग का होना बेहद ज़रूरी है। गंदी नहीं होना चाहिए, साफ़ सुथरी होना चाहिए, आपकी बिल्कुल फिनिशिंग क्लीन होना चाहिए। क्लीन एंड नीट होने के कारण एग्जामिनर खुश हो जाता है और वो आपको अच्छे तरह मार्क दे देता है। तो दोस्तों, इन सभी बातों का आपको ध्यान रखना है ड्राइंग का पेपर सॉल्व करते समय।
दोस्तों, एग्ज़ाम में जो ड्राइंग शीट दी जाती है वो इस तरह की होती है। इसके ऊपर आपको ड्राइंग के व्यू निकालने पड़ते हैं या फिर वो फ्री हैंड स्केच जो होते हैं वो निकालने पड़ते हैं। तो सबसे पहला जो ये का पोर्शन है, इसमें आपका एग्ज़ाम का रोल नंबर लिखना होता है, सेंटर नेम, ट्रेड, सब्जेक्ट और डेट, इतनी ही बातें आपको लिखनी होती है। उसके बाद आपको ये जो पीछे का हिस्सा है, इतना हिस्सा छोड़ के आपको इधर ड्राइंग निकालनी होती है इस हिस्से में। तो इस तरह से की ड्राइंग शीट होती है। तो सबसे पहले जब आपको ड्राइंग शीट दी जाती है तो आपको सबसे पहले इस तरह से उसको बॉर्डर करना है। चारों तरफ आपको 10-10 एम एम छोड़ के आपको इस तरह से बॉर्डर line खींचना है।
इस तरह से। और ये जो पोर्शन होता है यहाँ आपको कुछ निकालना नहीं है, इसके नीचे ही निकालना है। और ये इस साइड आपको जो व्यू होते हैं वो व्यू निकालना है और पीछे के साइड में भी आप बचा हुआ ड्राइंग निकाल सकते हो। तो इस तरह से आपको अगर करते हो तो आपकी ड्राइंग जो है, आपका जो स्किल है वो आपको अच्छी तरह से देखने को मिलेगा और एग्जामिनर खुश हो जाएगा। और सबसे अच्छा जो आप ड्राइंग निकाल सकते हो वो आप फ्रंट पेज पे ही निकालिएगा। उसमें आप हेक्सागोनल होता है, पेंटागन होता है, इस तरह के कोई भी जॉब जिसमें फ्री हैंड का यूज नहीं होता, इस तरह के ड्राइंग यहाँ निकालना चाहिए, क्योंकि ये सबसे पहले उनको दिखाई देता है। और अगर ये अच्छा निकालते हो आप तो आपको ड्राइंग में मार्क ज़्यादा देने में कोई कसर नहीं छोड़ते। इसीलिए सबसे अच्छा जो आप निकाल सकते हो इस पोर्शन में निकालिएगा। उसके बाद जो फ्री हैंड स्केच रहता है इस साइड और जो व्यू होते हैं इस साइड, इस तरह से आपको निकालना होता है। ये हो गई आपकी महत्वपूर्ण बात।
चलते हैं पहले सवाल के ऊपर। पहला जो सवाल है वो draw free hand sketch, bench vice और रिंग स्पैनर। हमें ये दो फ्री हैंड स्केच निकालना है। दोस्तों इसमें आपको बता दूं कि आप फ्री हैंड स्केच तभी निकाल पाओगे जब आपकी प्रैक्टिसिंग अच्छी हो। आपकी फ्री हैंड स्केच की जो प्रैक्टिसिंग होती है निकालने की वो अच्छी होनी चाहिए, तभी आप इसमें अच्छा निकालोगे। तो सबसे पहले है बेंच वाइज। इस तरह से आपको बेंच वाइज निकालना है, बिल्कुल इजी तरह से दिखाया गया है बेंच वाइज, जिसमें पूरे नाम दिए गए हैं वो आपको पूरे नाम शो करना है। फिक्स जा है, मूवेबल जा है, jaw plates, handle, vice spindle, base, ये सभी नाम आपको इस तरह से देना है और अच्छी तरह से निकालना है। इसकी आप ज़रूर प्रैक्टिस कीजिएगा। प्रैक्टिस करने से आपकी फ्री हैंड स्केच अच्छे आते हैं। उसके बाद आते हैं रिंग स्पैनर। रिंग स्पैनर इस तरह का होता है दोस्तों। ये जो एंगल होता है ये वाला, ये एंगल 70 डिग्री का होता है। ये बात आप अवश्य ध्यान में रखिएगा, ये एंगल 70 डिग्री का होता है, निकालते समय आप ध्यान में रखिएगा। तो इस तरह से आपके ये दो फ्री हैंड स्केच बन जाएंगे। चलते हैं अगले सवाल के ऊपर। अगला सवाल है draw a regular octagon inscribed in an 100 mm circle. आपको रेगुलर ऑक्टागन निकालना है सर्कल के अंदर, तो हम आपको निकाल के दिखाते हैं।
दूसरा क्वेश्चन था इंस्क्राइबिंग इन सर्कल ऑक्टेगन। तो सबसे पहले हम यहाँ से एक सेंटर line खींचेंगे। इस तरह से आपको सेंटर line खींचना है। इस तरह से सेंटर line हो गई। अब इसी को एक वर्टिकल भी सेंटर line खींचेंगे।
इस तरह से वर्टिकल एक सेंटर line खींचना है हमें। दोस्तों अब हमें क्या करना है कि कंपास में 50 एम एम रेडियस लेके एक सर्कल खींचना है। इस तरह से 50 एम एम हमें लेना है और एक पूरा सर्कल खींचना है सेंटर से। इस तरह से हमारा ये पूरा सर्कल हो गया है 100 एम एम डायमीटर का। इसको हम नाम दे देते हैं ए और बी। ये रेगुलर होने के कारण हमें क्या करना पड़ेगा, अभी ये जो है हमें यहाँ से डिवाइड करना पड़ेगा। इस तरह से थोड़ा सा डिस्टेंस लेना और इधर चाप लगाना है और इधर भी और इस साइड भी, भी चाप लगाना है। अब जहाँ मिलते हैं थोड़ा सा डिस्टेंस बढ़ा के हमें यहाँ से चाप लगाना है इस तरह से, और इस साइड भी आपको इस पॉइंट से भी हमें चाप लगाना है इस तरह से। और इसके बाद हमें ये पूरे जोड़ देना है इस, इस तरह से सेंटर से। फिर दूसरा पॉइंट भी सेंटर से हमें जोड़ना है। इस तरह से हमारा ये जोड़ के हो गया। दोस्तों अभी हमें सभी पॉइंट मिल गए हैं, 1 2 3 4 5 6 7 8। इसको अभी हमें इस तरह से जोड़ना है, ऑक्टागन बनाना है। इस तरह से हमारा ये पूरा ऑक्टागन हो जाएगा।
दोस्तों इस तरह से हमारा पूरा ऑक्टागन हो जाएगा जिसका डायमीटर है हंड्रेड एम एम, उसके अंदर हमने इंस्क्राइब किया है। इस तरह से हमारा ये पूरा का पूरा क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा।
दोस्तों अगला सवाल है थर्ड सवाल, redraw the given drawing according to the dimension. आपको ये ड्राइंग जो दिए गए हैं वो उसको रीड्रा करना है दिए गए डायमेंशन के हिसाब से। दोस्तों इस बार इस ड्राइंग में ध्यान में रखना चाहिए कि ये ऑब्लिक प्रोजेक्शन है। ऑब्लिक प्रोजेक्शन हमेशा 30 डिग्री, 45 डिग्री और 60 डिग्री में एक साइड से निकाला जाता है। इसमें फ्रंट व्यू बिल्कुल क्लियर होता है, लेकिन जो साइड व्यू होता है उसको आपको निकालते समय 30 डिग्री, 45 डिग्री या फिर 60 डिग्री का सेट स्क्वायर का प्रयोग करना है। तो यहाँ पर हम आपके सामने निकाल के दिखाते हैं।
अभी हम शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ एक सेंटर line करेंगे, ड्रा करेंगे और उसके बाद हम एक सर्कल खींचेंगे। यहाँ जो छोटा सर्कल है हमारा पहला सर्कल वो है 25 का, वो हम करेंगे। इसमें मेजरमेंट आया नहीं है लेकिन ये 25 का है और ये 50 का है। तो दोस्तों इसको हम ड्रा करते हैं सबसे पहले। तो इसमें स्केल में हम डिस्टेंस लेते हैं 12.5 एम एम। इस तरह से पहले पेंसिल से करेंगे और उसके बाद अच्छा दिखना चाहिए इसलिए उसको थिक करेंगे। तो इस तरह से हमें ये पेंसिल से करना है। और दूसरा जो है वो 25 रेडियस लेकर हमें करना है इस तरह से। इस तरह से हमारे हो गए। इसको बाद में हम ठीक करेंगे। और ये जो की वे दिया है उसकी विड्थ जो है सिक्स एम एम दिया गया है। ये जो है हमें सिक्स एम एम दिया गया है। तो हमें ऊपर नीचे तीन तीन एम एम लेना है। तो इसके नीचे पहले कीवे का ही कर लेते हैं क्योंकि उससे ही आसानी हो जाएगी। छः एम एम इस तरह से हमारे हो गए। तो इसको हम बिल्कुल समांतर रेखाएं खींचेंगे पहले ही इस तरह से हो जाएगा। उसके बाद हमारा जो ये डिस्टेंस है वो एटीन एम एम है, तो हमें यहाँ से एटीन एम एम लेना है।
और इसको इस तरह से ड्रा करना है। तो ये हमारा पूरा हो गया दोस्तों यहाँ तक। अब हमें क्या करेंगे, इसको ठीक कर लेते हैं पहले ही, क्योंकि इसकी बाद में हमें ज़रूरत नहीं है। इसको ठीक कर लेते हैं। ये यहाँ तक ठीक हो गया। और जो आउटर सर्कल है वो हम पूरा उसको ठीक करना है हमें। इस तरह से आपको ये पूरा क्लियर निकलना चाहिए, इसलिए हमने इसको इस तरह किया है। और उसके बाद ये जो है कीवे का जो स्लॉट है उसको भी पूरा कर लेते हैं। इस तरह से हमारा ये फ्रंट का हो गया। दोस्तों अभी हम शुरुआत करते हैं आगे की। तो उसके लिए हमें सबसे पहले सेट स्क्वायर सेट करने पड़ेंगे। इस रेखा को आपको समांतर बिल्कुल रखना है और उसके बाद थर्टी डिग्री के आपको इस तरह से, और यहाँ से आपको इधर निकलना है। हम थर्टी डिग्री में निकल रहे हैं दोस्तों, इस तरह से निकलना है। और ये जहाँ टच होता है वहाँ से भी निकलना है। और यहाँ एक बात है, इस सेंटर से आपको निकलना चाहिए। इस तरह से हमारा ये ये हो गया। अभी दोस्तों ये जो डिस्टेंस आपको बताया गया है ये फिफ्टी एम एम का है, लेकिन ये कहाँ से लेना है हमें, ये जो डिस्टेंस बताया गया है फिफ्टी एम एम का है, इस सेंटर से उस सेंटर तक। लेकिन बीस एम एम छोड़ के हम चालू करेंगे, क्योंकि ये जो है बीस एम एम है, तो हमें यहाँ से बीस एम एम डिस्टेंस लेना पड़ेगा, ट्वेंटी एम एम। ये हमारा हो गया। और इसमें हम एक रेक रेडियस खींचेंगे, ये वाली रेडियस।
इस तरह से हमें ये रेडियस करनी है। और उसके बाद यहाँ से हमें इसी पॉइंट से हमें थर्टी डिग्री में नाइन्टी डिग्री सॉरी पैरेलल डिग्री इसमें हमें रेखाएँ खींचनी है इस तरह से, बिल्कुल पैरेलल आपको रेखा खींचनी है। ये जो ट्वेंटी का हमने पॉइंट लिया था यहाँ से, यहाँ से हमें बिल्कुल इस तरह से करना है। और इस पॉइंट से हमें फिफ्टी एम एम लेना है, इस पॉइंट से फिफ्टी एम एम लेना है हमें इस तरह से। और ये जो सेंटर हो जाएगा, दो जो सर्कल है, ये वाला ये वाला सर्कल और ये वाला सर्कल, इसका जो डिस्टेंस है वो फिफ्टी एम एम है। तो हमने ये पॉइंट ले लिया है और यहाँ से हमें अब सर्कल खींचना है छोटा वाला। इसको हम, ये ठीक है तो इसको पूरा पेन से ही कर लेते हैं। ये ट्वेंटी एम एम का है तो इसमें हमें दस एम एम डिस्टेंस लेना है रेडियस और इसको पूरा करना है। इस तरह से ये हमारा पॉइंट हो गया था पचास एम एम का। इस तरह से ये हो गया हमारा। अब दोस्तों इसका आगे बढ़ते हैं। ये जो इसमें नाइन्टी डिग्री की हम सेंटर line खींच लेते हैं, एक हॉरिजॉन्टल और एक वर्टिकल, इस तरह से करना है आपको। ये पूरी रेडियस करनी है यहाँ। और उसके बाद एक बड़ा जो रेडियस है ट्वेंटी एम एम, ये जो है थर्टी फाइव एम एम का, वो हमें पूरा करना है। तो हमें एक सर्कल एक खींचना है इस तरह से। ये यहाँ तक आ गए दोस्तों। अब हमें क्या करना है, ये भी हमें एक्सटेंड करना है उधर थर्टी डिग्री में, बीस एम एम, बीस एम एम एक्सटेंड करना है। तो हम में से हमें यहाँ से रेडियस यहाँ से सेंटर line खींचनी पड़ेगी इस तरह से।
और जो बड़ी रेडियस है उसको भी हमें बीस एम एम है तो पॉइंट शिफ्ट करके बीस एम एम का पॉइंट शिफ्ट करके हमें वहाँ से एक रेडियस खींचनी पड़ेगी इस तरह से। इस तरह से हमारे ये रेडियस हो गए दोस्तों। अब हमें यहाँ थर्टी डिग्री में ये मिलाने हैं। इसको इस तरह से आपको सेट कर सेट करना है और इसके बाद यहाँ से आपको इस तरह से ये मिलाना है। और जो ऊपर का जो पोर्शन है ये, ये वाला, तो इसके लिए आपको सबसे पहले ये पॉइंट शिफ्ट करना पड़ेगा। ये पॉइंट कितना है यहाँ ट्वेंटी प्लस ट्वेंटी मतलब फोर्टी एम एम यहाँ से हमें शिफ्ट करना पड़ेगा, फोर्टी एम एम। और यहाँ से ये बड़ी जो रेडियस है वो भी हमें खींचनी है इस पॉइंट से। इस तरह से हमारी ये बड़ी रेडियस हो गई। और ये जो आउटर आउटर जहाँ मिलते हैं हमें वहाँ मिलाना है, टच करना है इस तरह से। इस तरह से हमें बिल्कुल पैरेलल टच करना है। इसको टेपर टच करना है, सॉरी क्योंकि डायमेंशन कम ज़्यादा है इसलिए टेपर में टच करना है इसको। मैंने गलती से बता दिया था आपको। और इसको भी यहाँ तक टच करना है, ये जहाँ तक मिलेगा इस तरह से ये आपको टच करना है। तो इस तरह से हमारा ये बन जाएगा। इसको अभी हम ठीक कर लेते हैं तो आपको पूरा पता चल जाएगा, आइडिया आ जाएगी। इस तरह से आपको ये ठीक करना था। और उसके बाद इसी line को पैरेलल हमें ये भी रेखा खींचनी है यहाँ से भी।
इस तरह से हमारा ये पूरा बन के तैयार हो जाएगा दोस्तों। इसको अब ठीक कर लेते हैं। तो दोस्तों इस तरह से आपको निकलना है और उसके बाद इसको डायमेंशन भी देना है। इस तरह से आपका ये बन के तैयार हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से हमें ये पूरा करना है। आपको अभी समझ में आ गया होगा। और बाद में उसके बाद ये जो डायमेंशन दिए गए हैं ये पूरे डायमेंशन आपको इसमें शो करना है।
दोस्तों चौथा जो सवाल है, draw front view, side view and top view in third angle projection of the given object. आपको ये ऑब्जेक्ट दिया गया है जिसके आपको फ्रंट व्यू, टॉप व्यू और साइड व्यू निकालना है थर्ड एंगल प्रोजेक्शन में। दोस्तों ये ड्राइंग आप हम लोग आपके साथ नहीं निकाल के देंगे और इसमें हम कलर कोड और एनिमेशन का भी प्रयोग करके आपको बताएंगे कि फ्रंट व्यू कैसा दिखता है, टॉप व्यू कैसा दिखता है और साइड व्यू कैसा दिखता है। तो ये ज़रूर देखिएगा, आप ये मिस ना कीजिएगा क्योंकि इससे आपको बहुत ड्राइंग समझ में आती है। तो उससे पहले मैं आपको शुरुआत में बताया था कि आपको ड्राइंग कैसे पढ़ाया जाएगा, मतलब जो ट्रिक बताने वाले थे वो आपको ट्रिक बता देता हूँ कि घर के आप कोई भी चीज़, घर के कोई भी चीज़ आप उठा के देखिएगा, रफ पेंसिल से उसको रफ पेपर के ऊपर फ्री हैंड स्केच से उसके फ्रंट व्यू, टॉप व्यू और साइड व्यू कैसे कैसे दिखते हैं उसको घुमा घुमा के आपको निकालना है। ऐसे ही हर दिन आप अगर चार पांच अगर ऑब्जेक्ट के अगर व्यू निकालते हो तो आपको किसी की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप इतना परफेक्ट हो जाओगे कि आप हमको हमारे मिस्टेक बताओगे। तो दोस्तों हमेशा ये आप ऐसा कीजिएगा कि घर के आने वाले तीन चार दिन में आप कोई भी चीज़, जो भी चीज़ आपको मिलती है, कोई ग्लास मिलेगा, कुछ भी मिलेगा, तो उसको आप माचिस की डब्बी होती है उसको भी आप देख सकते हो। तो फ्रंट व्यू से कैसा दिखेगा, साइड व्यू से कैसा दिखेगा और टॉप व्यू से कैसा दिखेगा, ये आपको रफली निकालना है। इससे आपको इतने परफेक्ट हो जाओगे कि हमारी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। दोस्तों ये ट्रिक हमेशा आजमा लीजिएगा और अगर आप उसमें अगर परफेक्ट हो गए तो दो तीन दिन के बाद हमें ज़रूर कमेंट करके बताइएगा, आप बहुत खुश हो जाओगे। ये बात आप हमेशा ध्यान में रखिएगा। तो इसके हम, हम व्यू निकालना चालू करते हैं। इस तरह से हमारा ये ऑब्जेक्ट था जिसमें कोई एरो नहीं दिखाया गया कि फ्रंट व्यू कहाँ से निकलना है, साइड व्यू कहाँ से निकलना है। तो दोस्तों फ्रंट व्यू निकालने के तरीके होते हैं। तो सबसे पहला एरो दिखाया जाता है, जिस साइड से आपको एरो दिखाया गया है उस साइड से आपको फ्रंट व्यू निकालना होता है, या फिर अगर एरो नहीं दिखाया गया तो आपके जिस साइड से सबसे ज़्यादा लंबाई होती है उसको फ्रंट व्यू मान के आपको निकालना चाहिए। और तीसरा जो होता है, जिस साइड से आपको सबसे ज़्यादा ऑपरेशन क्लियर दिखते हैं उस साइड को आपको फ्रंट व्यू मानकर चलना होता है। ये बात हमेशा ध्यान में रखिएगा। पहले आपको बताया जाता है कि इस साइड से आपको फ्रंट व्यू निकालना है, अगर नहीं है लिखा है तो आपको ये व्यू की सबसे ज़्यादा लंबाई होती है उसको फ्रंट व्यू मान के चलना है। और तीसरा, जिस साइड से ऑपरेशन आपको क्लियर दिखते हैं ज़्यादा से ज़्यादा ऑपरेशन, उस साइड को आपको फ्रंट व्यू मान के निकलना है। इस तरह से ये होता है। तो दोस्तों आज हम आपको बताएंगे कि इसमें सेंटर अरेंजमेंट कैसे किया जाता है। तो सबसे पहले आपने जो बॉर्डर बनाया है उस बॉर्डर के आपको लंबाई लेना है, कितनी लंबाई है, जैसे कि यहाँ शो किया है थ्री फोर्टी एम एम और जो हाइट की है वो to to five M M. इस तरह से हमारी ये लेंथ आ गई है। उसके बाद आपको क्या करना है, जो डायमेंशन होते हैं एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस के बीच में का, जैसे हमारा टॉप व्यू ऊपर है, फ्रंट व्यू इस साइड है और साइड व्यू इस साइड है, तो आपको टॉप व्यू और फ्रंट व्यू और साइड व्यू के इसमें आपको एक खास डायमेंशन देना होता है। हमेशा ये बताया जाता है कि आप दस एम एम छोड़ो, तो उससे क्या होता है कि आपकी ड्राइंग अच्छी नहीं दिखती, इसे बिल्कुल खुली दिखनी चाहिए, इसलिए आपको कम से कम बीस से पच्चीस एम एम लेना है एक्स एक्सिस से नीचे और ऊपर, और जहाँ फ्रंट व्यू रहता है ऊपर भी उस साइड भी आपको बीस से पच्चीस एम एम लेना है, और जिस साइड आपका साइड व्यू रहता है उस साइड आपको पाँच एम एम ज़्यादा लेना है। अगर नहीं लिया तो भी चल जाएगा। अगर आप यहाँ पच्चीस लेते हो तो चारों तरफ आप पच्चीस एम एम ले सकते हो। तो दोस्तों ये बात ध्यान में रखिएगा हमेशा कि आप थोड़ा ज़्यादा डिस्टेंस ले, तो उससे आपकी ड्राइंग बिल्कुल खुल के दिखती है। तो इस तरह से आपको ये लेना है। तो हमारा जो ऑब्जेक्ट है इस तरह से आपको सेंटर अरेंजमेंट के लिए ये तीन लेंथ जो होती है वो आपको ज़रूरी है, तीन डायमेंशन बहुत ज़रूरी है। फ्रंट व्यू की लंबाई, कुल लंबाई जैसे यहाँ एटी एम एम और ये twenty M M, hundred M M आ गया। साइड व्यू की लेंथ थर्टी प्लस ट्वेंटी मतलब फिफ्टी एम एम यहाँ दिखाया गया है, फिफ्टी एम एम, और फ्रंट व्यू की हाइट, ये हाइट, इन तीन डायमेंशन की ज़रूरत होती है। इस तरह से अगर आप ब्लॉक, ब्लॉक बनाओगे इस तीन डायमेंशन के हिसाब से तो आपके कोई जो ड्राइंग के है वो कोई भी ऑपरेशन बाहर नहीं जाएंगे, हमेशा ध्यान में रखिएगा, क्योंकि फ्रंट व्यू की जो लंबाई होती है वो टॉप व्यू की लंबाई होती है, फ्रंट व्यू की जो हाइट होती है वो साइड व्यू की हाइट होती है, और साइड व्यू की जो लंबाई होती है वो टॉप व्यू की हाइट होती है। ये बात ध्यान में रखिएगा। साइड व्यू की जो लेंथ होती है वो टॉप व्यू की हाइट होती है, और फ्रंट व्यू की जो लंबाई होती है वो टॉप व्यू की लंबाई होती है। तो ये बात हमेशा ध्यान में रखिएगा। आपको लेंथ डॉट के लिए जैसे कि आपका पहले फ्रंट व्यू आता है तो इसको पहले ले लीजिएगा। तो हमारा टोटल लेंथ 340 mm है, उसमें से आपको घटाना है फ्रंट व्यू की लंबाई प्लस दोनों तरफ एक्सिस का जो डिस्टेंस है बीस बीस एम एम वो, और साइड व्यू की लंबाई, इनको मिलाना है और ये बाद में यहाँ से घटाना है और उसको दो से डिवाइड करना है। इसके बाद आते हैं हाइट डॉट की। हाइट डॉट पे टोटल हाइट है आपकी टू टू फाइव एम एम। उसके बाद टॉप व्यू की हाइट, क्योंकि टॉप व्यू ऊपर रहता है सबसे पहले, फिर ट्वेंटी ट्वेंटी एम एम हमने लिया है जो वाई एक्सिस है उसके दोनों तरफ, और फ्रंट व्यू की हाइट, और इसको दो से डिवाइड करना है। इस तरह से हमारे आंसर आ जाएगा। तो आंसर आ गया हमारा सेवेंटी फाइव एम एम पहला डाट लेंथ के लिए। यहाँ से हम शुरुआत करेंगे सेवेंटी फाइव एम एम, फिर फ्रंट व्यू की लंबाई, फिर दोनों तरफ का अंतर बीस बीस मिलीमीटर और फिर साइड व्यू की लंबाई। इस तरह से हमारे वैसे ही हमारे हाइट डॉट के आ गए, हाइट के डॉट। तो सबसे पहले हमारा रहेगा forty two point five M M इस तरह से। उसके बाद ये हमारे टॉप व्यू की हाइट है, फिर एक्स एक्सिस का दोनों तरफ का अंतर है बीस बीस एम एम, और फिर फ्रंट व्यू की हाइट। इस तरह से हमारा आ गया। तो दोस्तों इस तरह से आपको करना है। हमारा जो आंसर आ गया था लेंथ डॉट के लिए सेवेंटी फाइव एम एम का पहला डॉट लगाना है यहाँ, फिर हंड्रेड एम एम जो फ्रंट व्यू की लंबाई है क्योंकि इस साइड हमारा फ्रंट व्यू आता है, फिर ट्वेंटी ट्वेंटी जो वाई एक्सिस होता है दोनों तरफ, फिर साइड व्यू की लंबाई है फिफ्टी एम एम और फिर बचा हुआ डिस्टेंस सेवेंटी फाइव। इसी तरह आपको, और इसके बाद में आपको क्या करना है, ये बिल्कुल वर्टिकल ऐसे line खींचना है यहाँ से, और उसके बाद जो वर्टिकल डाटा इस तरह से आते हैं। पहला जो डाटा आएगा इस यहाँ से फोर्टी टू पॉइंट फाइव, फिर फिफ्टी टॉप व्यू की हाइट, फिर एक्स एक्सिस का जो डिस्टेंस है दोनों तरफ वो लेना है आपको, फिर फ्रंट व्यू की हाइट, और ये बचा हुआ अंतर फोर्टी टू पॉइंट फाइव। तो इस तरह से हमारा ये आ जाते हैं। तो इस तरह से आपको ये line खींचने देख सकते हो आप यहाँ। इस तरह से हमारा ये पूरा ब्लॉक बन गया। बिल्कुल यहाँ जितना डिस्टेंस छूटा है उतना डिस्टेंस नीचे छूटा है, जहाँ इतना डिस्टेंस है वहाँ इतना डिस्टेंस है, मतलब सेम डिस्टेंस। तो बिल्कुल बिल्कुल सेंटर अरेंजमेंट हो गई आपकी। बिल्कुल आपको ये दिखने में अच्छी लगेगी और एग्जामिनर भी खुश हो जाएगा और आपको अच्छे मार्क देगा। तो यह अरेंजमेंट जरूर कीजिएगा आप। इस तरह से हमारे ये आ गए। उसके बाद हम चलते हैं ड्राइंग के ऊपर। ये ब्लॉक हो गए हमारे एक दो तीन। तो या इस ब्लॉक के बाहर हमारा कोई भी ऑपरेशन जाने वाला नहीं है अभी। तो हमारे जो आता है टॉप व्यू ऊपर, फ्रंट व्यू और साइड व्यू, इस तरह से हो जाएगा। तो सबसे पहले हम अब शुरुआत करेंगे टॉप व्यू की, इस साइड से। तो ये पहले हमारी ये पूरी रेखा है तो इसको हम खींचेंगे यहाँ इस तरह से।
इस तरह से ये रेखा हमने खींची है। फिर उसके बाद ये दूसरी रेखा आती है दस एम एम छोड़ के इस तरह से। फिर ये यहाँ से बंद है तो इधर भी हमें करना पड़ेगा इस तरह से। इसके बाद ये जो रेखा है पचास एम एम की, यहाँ यहाँ से हमें शुरुआत करना है पचास एम एम, फिर ये फोर्टी एम एम यहाँ तक आना है, और फिर ये फिफ्टीन एम एम की डा यह है पहली, और उसके बाद ये बीस एम एम, क्योंकि ये ऑपरेशन पूरे डेप्थ में नहीं गया है इसलिए आपको ये दिखने वाला है, इसलिए बीस एम एम और उसके बाद पंद्रह एम एम, इस तरह से ये हो जाएगा। दोनों ब्लॉक हो गए, ये वाला ब्लॉक और ये वाला ब्लॉक इस तरह से हो जाएगा। इसके बाद हम ये निकलते हैं, यहाँ से पंद्रह एम एम से आपको निकलना है बीस एम एम तक इस तरह से। इसके बाद और ये आ जाएगा और ये फिर ट्वेंटी एम एम की ये रेखा, इस तरह से ये ऑपरेशन हो जाएगा। क्योंकि ये पूरे गहराई में नहीं गए इसलिए आपको ये पूरा बंद दिखेगा यहाँ से, इस तरह से हो गया। उसके बाद हम चलते हैं इधर टेपर की तरफ। ये टेपर की है पूरे इसमें दिया गया, और ये दूसरी दस एम एम के छोड़, और इसके बाद ये पूरी लंबाई इस तरह से। इसके बाद ये जो रेखा है ये, इसको हम यहाँ से यहाँ तक खींचेंगे बीस एम एम छोड़ के इस तरह से। फिर ये बीस एम एम कटा हुआ है इसे और पूरे गहराई में गया, इसलिए इस तरह से आएगा वो, और ये हो जाएगा। फिर ये यहाँ मिला देंगे। तो इस तरह से हमारा ये टॉप व्यू पूरा बन के तैयार हो गया दोस्तों। इसमें कोई अब गलती नहीं रह गई है, पूरा का पूरा बन गया है, आप देख सकते हो। उसके बाद फ्रंट व्यू में हम ये एल शेप का बना देंगे सबसे पहले, क्योंकि इधर से हम देखते हैं जब फ्रंट व्यू से तो हमें ये दिखेगा इस तरह से। ये ब्लॉक हम बना लेते हैं सबसे पहले इस तरह से। ये रेखा जो हमारी पचास एम एम की, फिर ये एटी एम एम, फिर टेन एम एम, और ये फिर यहाँ तक आ जाएगी सेवेंटी एम एम तक इस तरह। और ये बाद में ये वर्टिकल चली जाएगी और ये पूरी बंद हो जाएगी यहाँ से। इस तरह से ये हो गया हमारा एल शेप। इसके बाद ये वाला जो ब्लॉक है छोटा, ये भी हम निकालेंगे इस तरह से। आपको ये छोटा ब्लॉक निकालना है। अब दोस्तों इसकी शुरुआत करते हैं। ये जो है पचास एम एम यहाँ से हमें लेना है। ये वाला जो ब्लॉक है इसकी पचास एम एम जो हमने इसमें प्रोजेक्शन line खींची थी और उसकी हाइट जो है ये है, और इस तरह से हमारे पचास एम एम। अब हम इसको निकालना है क्योंकि ये भी ऑपरेशन पूरा इसमें नहीं गया है, इसलिए इसको पूरे ये आपको दिखने वाली है इस तरह से। ये बीस एम एम, पंद्रह एम एम, सॉरी पंद्रह एम एम इस तरह से ये आ जाएगा। ये ब्लॉक इधर से देखें तो इस तरह से दिखेगा ये आपका। और इसके बाद ये टेपर का हिस्सा यहाँ से हम यहाँ तक जोड़ना है। तो इस तरह से हमारा ये फ्रंट व्यू बन के तैयार हो गया दोस्तों। अब इसके हम प्रोजेक्शन line इधर खींचेंगे इस तरह से ऊपर से भी और इधर से भी, तो हमारा साइड व्यू बहुत जल्दी तैयार हो जाएगा। सबसे पहले करते हैं शुरुआत इस ब्लॉक से। छोटा जो ब्लॉक है इस तरह से देखते हैं तो यह दिखेगा हमको इस तरह से 10 मिलीमीटर उसकी हाइट, फिर 20 मिलीमीटर ये। इसके बाद ये वाला भी ब्लॉक हम निकालेंगे, इसकी लंबाई 30 एम एम है, हाइट 10 एम एम, इस तरह से ये भी ब्लॉक हो गया। अब ये टेपर का जो line है ये हम निकालेंगे, इसकी जो हाइट है वो है 30 एम एम इस तरह से, और ये दूसरी भी रेखा, ये वाली रेखा, और ये बाद में ये वाली पूरी रेखा 40 एम एम यहाँ तक है, क्योंकि ये ऑपरेशन दिया गया है आपको ये ब्लॉक दिखेगा अभी, ये वाला ब्लॉक, ये वाला भी हो गया, ये भी हो गया। उसके बाद देखते हैं ये वाला जो है, यहाँ से हमारा ये ब्लॉक इस तरह से दिखेगा, यहाँ से पूरा अपना ठीक दिखेगा, क्योंकि ये भी ऑपरेशन आपका पूरा लंबाई में नहीं गया है। इस तरह से आपका ये आ जाएगा। ये हो गया दोस्तों। अब साइड व्यू इसमें अब बचा है खाली हिडन line. तो ये जो ऑपरेशन है ये वाला, इसके प्रोजेक्शन हमने खींची यहाँ तक आती है और ये गहराई तक, कुछ गहराई तक है, वो आगे से इस तरफ से हम देखेंगे तो दिखेगा ही नहीं देगा, छुप जाता है, इसलिए उसको हिडन line से शो करना पड़ेगा। इस तरह से ये वाली इसकी गहराई हो गई और ये उसकी लेंथ, इस तरह से हमारे हिडन line आ जाएगी। तो इस तरह से दोस्तों आपको निकालना है। अब इसमें हम डायमेंशन दे देते हैं, पूरा हो गया, यहाँ तक तो आपको समझ में आ गया होगा। अब इसमें डायमेंशन लिखते हैं। डायमेंशन आपको इस तरह से लिखना है। पहला जो डायमेंशन लिखते हो 5 से 8 मिलीमीटर तक आपको ये रखना है डिस्टेंस, और ज़्यादा से ज़्यादा हो सके तो 8 एम एम ही रखेगा। और इसमें यूनी डायरेक्शन सिस्टम का प्रयोग किया है, आपको अलाइन सिस्टम का प्रयोग करना है। इस तरह से आपको, आपको जो डायमेंशन लिखना है खाली दो व्यू पे लिखना है, कोई भी दो व्यू पे लिखिएगा, तीसरे व्यू पे लिखने की ज़रूरत नहीं है। हमने यहाँ तीनों व्यू पे लिखा है, इसकी ज़रूरत नहीं है। और दूसरी बात, आपको ये बीच में डायमेंशन नहीं लिखना है, ऊपर या इधर इस तरफ लिखना है, बीच में लिखने की ज़रूरत नहीं है, नीचे या इस तरफ लिखना है। तो इस तरह से आपको है, उसमें एरो भी आपके बराबर बराबर निकाले गए हैं। और बाद में आपको थर्ड एंगल का सिंबल, फिर all dimension are in M M और स्केल लिखना बेहद ज़रूरी है। इस तरह से आपको ये पूरा लिखना है। दोस्तों अब हम आगे बढ़ते हैं और इसको एनिमेशन और कलर कोड के माध्यम से कैसा दिखेगा ये हम आपको शो करके दिखाते हैं। सबसे पहले कलर कोड के माध्यम, इस तरह से हमने कलर दिया है, फ्रंट व्यू को अलग कलर दिया है, साइड व्यू को अलग कलर और टॉप व्यू को अलग कलर। और जो टेपर हिस्सा है दो व्यू में दिखता है, इसलिए आपको इसमें हमने अलग कलर दिया है, क्योंकि ये टेपर हिस्सा और हाफ रेडियस का जो हिस्सा होता है दो व्यू से दिखता है, जो बाहरी रेडियस होती है उसमें, इसीलिए उसको अलग कलर दिया गया है। तो सबसे पहले हम देखेंगे इसका टॉप व्यू। अगर हम टॉप व्यू से देखते हैं तो हमको ग्रीन ग्रीन दिखेगा ये।
इस तरह से। और ये टेपर वाला जो हिस्सा है इसको हमने अलग कलर दिया था। उसके बाद देखते हैं इसको फ्रंट व्यू, तो इस फ्रंट व्यू को हमने पिंक कलर दिया था तो इस तरह से आ जाएगा। और इसके बाद देखते हैं साइड व्यू, ये साइड व्यू और ये टेपर का जो हिस्सा है इसको अलग दिया था कलर। तो इस तरह से हमारा ये पूरा दिखेगा। दोस्तों अब हम देखते हैं इसको एनिमेशन से घुमाए तो कैसा दिखेगा। ये देखना बेहद अच्छा है कि आपको इससे बहुत ही जल्दी समझ में आ जाएगा। सबसे पहले हम इसका देखेंगे टॉप व्यू। टॉप व्यू की तरफ अगर घुमाते हैं तो इसको इस तरह से घुमाएंगे तो ये हमें टॉप व्यू दिखेगा। आप देख सकते हो साइड में टॉप व्यू दिखाया गया है इधर। और उसके बाद उसकी आइसोमेट्रिक प्रोजेक्शन पोजीशन ये ये आइसोमेट्रिक प्रोजेक्शन की पोजीशन है। उसके बाद देखते हैं उसको फ्रंट व्यू, ये फ्रंट व्यू रहेगा जिसको हमने कलर दिया था। उसके बाद आई उसकी एक्चुअल पोजीशन आइसोमेट्रिक की इस तरह से आइसोमेट्रिक पोजीशन होगी उसकी। और उसके बाद देखते हैं इसका साइड व्यू, साइड व्यू को हमने अलग कलर दिया था, इस तरह से ये साइड व्यू। उसके बाद उसकी आइसोमेट्रिक पोजीशन, ये आइसोमेट्रिक पोजीशन, पोजीशन होगी। दोस्तों एक बार और देख लेते हैं फास्ट फॉरवर्ड में टॉप व्यू, फ्रंट व्यू और साइड व्यू। सबसे पहले टॉप व्यू, फिर फ्रंट व्यू, और ये साइड व्यू, और उसके बाद उसकी आइसोमेट्रिक पोजीशन, ये आइसोमेट्रिक पोजीशन होगी। तो दोस्तों आपको यहाँ तक तो ड्राइंग समझ में आ ग-, आ गई होंगी। आप सभी को एग्जाम के लिए बेस्ट ऑफ लक, आप अच्छी तरह से निकाले। और अगर आप नए हो, हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। और नए वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन पर क्लिक जरूर कीजिएगा। Thank you.